प्यारे बच्चो नमस्कार आज की ओनलाइन क्लास में आपका स्वागत है प्यारे बच्चो आज हम कक्षिया 6 वी से सामाजी की विज्ञान अर्दवार्श एक प्रिक्षिया जो आज आपकी हुई थी उसके पर्षन हल करने वाले हैं तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चो ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें लाइक कर दें और अपने साथियों को सेयर कर दें तो शुरू करते हैं आज की क्लास में आज के पर्षन पत्र का हल तो पहला पर्षन आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं बी सी का अ 28 सुक्त हैं तो ओप्सन नमर 20 का राइट होगा नंदवस का संस्ता पकोन था तो महापदमनन थे ओप्सन नमर ग्यान होता है तो उत्तर दिशा का ग्यान होता है गर्मी में क्रिश्मिस का प्रव कहां मनाया जाता है तो आस्ट्रलिया के इंदर मनाया जाता है वास्कोड इगामा ने बारता ने किस मारक की खोज की ती सुमुंद्र मारक की खोज की ती तो ओप्सन नमर खाया इसका बिल्क तोस्नम्र 11 है मक्कर रेखा बुमदे रेखा के समानतर 29.3 डिगरी पर श्तित है उत्तर दुरो वृत्री गोलार्द में श्तित है सरस्वती सिंदु सबेता का सबसे विश्तरत स्थान राखेगड़े गुरुगरा में श्तित है तो ये गलत है वेदी काल में जीवन को चार भा तात्विक प्रमाण लिखें पहला है राम से तु यह एक पुल है जो मानो निर्मित है और भारत वैसी लंका को जोड़ता है जिसे सिरे राम द्वारा निर्मित माना जाता है मिट्टी की मुर्तियां मिली है अरियाना से जुड़ी रामायन से जुड़ी मिट्टी की मुर्तिय इस ब्यार मंगाल, लाजस्तान, उडिसा और अरिहाना से भी मिली हैं। गलोब क्या है? तो मुनिस्य द्वारा बनाएगे गोलाकार प्रिथ्वी का प्रतिरूप को गलोब कहते हैं। यह में प्रिथ्वी की सही आकरती का सही ज्यान करा सकता है। इन पर दो द्रोग सांस और देशान तर रिखाएं। मासागर मादविप्ति खाए जाते हैं। यह हमारे घ्रह का सपस्ट विवरन प्रस्तूत करता है। बार्त में विवित्ता का एक उदार्ण दीजिए। बार्त विवित्ताओं का देशा है। हम विवीन बासाइं बोलते हैं। हमारा खान पान अलग है। हम अलग-लग त्योहार मनाते हैं। अलग-लग द्रमों का पालन करते हैं। जब हम सभी आपस में मिलजूल कर रहते हैं तो हमारा जीवन नहीं रंगों से सरोवार हो जाता है, आगे है गुर्णन परिकर्मन को परिबासीत करें, तो गुर्णन जब पृत्वी अपने अक्स पर गोमते हैं, 24 गंटे में एक चक्र पूरा कर लेते हैं, उसे गुर्णन कहते हैं, पृत्वी के काम दिन राथ बनते हैं प्रिकर्मन क्या है? प्रिथी अपने अक्स पर गुंणन करती हुई सुरिये का चक्र बी काटती एक उस्षीत कर्षया में सुरिये के चार रणिद शक्र लगाते हैं इनकी संख्यात है ये सुरिये से उस्मार प्रकास प्राप्त करते है तारे बेक गोलिय पिंड है जिन भी अपनी उस्मों और प्रकास है तारे कहलाते हैं इसकी इनकी संख्या अनगिनित है सुरिय भी एक तारा है पहली बोद सभा कायाजन कहा और किस राजा के सासन काल में हुआ तो पहली बोद सभा कायाजन 483 इसा परो में राजग्रे की सबत परने गोफा में अजाद सत्रू के सासन काल में हुआ सरकार सबद से आपके आसमाजनेक सूची बनाईए कि किस तरह से सरकार आपके जियून को प्रभावित करती है तो किसी भी देश के उपर उस देश के सविधान के अंसार उस देश पर सासन चलाने वाली संस्ता को सरकार कहते है सरकार हमारे जियून को प्रभावित करती है देश की शीमाओं के रिक्षा करती है हमारे लिए जन सुईदेंजे सड़क, अस्पताल, स्कोल, पीने के पानी के विवस्ता करती है देश में सांती विवस्ता बनाई रखती है लोगों को नया उपलब्द कराती है दूसरे देशो की योजनाई बनाती है और उन्हें लागो करती है इसके बाद में महाविर स्वामी के द्वारा बताएगे पांच महावर्थ कौन से तो महाविर स्वामी के द्वारा बनाएगे पांच महावर्थ हैं पहला है अहिसा परतेक व्यक्ति का परमदर्म है किसी भी व्यक्ति को त महावर्थ थे वो महाविर स्वामी जी ने दिये थे तो ये था आज का जो अर्दवार्शीक पेपरा जो हुआ उसका हल तो उमीद करता हूं कि आपको समझ में आए होंगे जो मैंने परस्ण करवाए हैं याँ पर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में तब तक के लिए बाई बाई थन्यवाद